आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हाय एवरीवन, यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया जा रहा है वो क्या है कि arrange reactivity of given compound, ठीक है, in decreasing order of decreasing order with benzaldehyde and benzaldehyde in presence of a secondary amine, ठीक है। सो इसके साथ जो है reactivity बतानी है, ठीक है। सो reactivity जो है वो इस पर डिपेंड कर देगी कि कितनी ज़्यादा उसकी जो है न्यूक्लियोफिलिसिटी है। तो ये जो आपका जो रिएक्शन है, सो रिएक्शन है जो आपका होगा यहाँ पर वो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन होगा। क्या होगा? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करेगा benzaldehyde के साथ, ठीक है। तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन जब benzaldehyde के साथ ये जो है शो करेगा तो क्या होगा, ठीक है। सो ये जो आपके जो भी आपके ये कंपाउंड्स हैं, ये क्या है, यहाँ से जो है बेस जो है प्रोटॉन निकालेगा। सो बेस जब यहाँ से प्रोटॉन निकाल लेगा तो इनको बनाएगा कार्बेनाइन। सो जो कार्बेनाइन की आप बोल सकते हैं यहाँ पर न्यूक्लियोफिलिसिटी जितनी ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा आपकी reactivity होगी, ठीक है। So nucleophilicity nucleophilicity is directly proportional to reactivity, ठीक है। तो उतनी ही ज़्यादा reactivity होगी toward the nucleophilic addition reaction, ठीक है। सो, अगर हम यहाँ पर देखें तो इन सब का जो है कार्बेनाइन बनाया जाए तो पहले वाले का जो है कार्बेनाइन जो है हम बनाते हैं सी एच माइनस और यहाँ पर C double bond O O C two H five और यहाँ पर आपका C double bond O O C two H five, ठीक है। ये है हम सबका बना रहे हैं। दूसरा जो है वो आपका क्या है, सी एच माइनस और ये आपका सी एन, ये आपका सी एन, ठीक है। अब तीसरा जो है वो आपका सी एच माइनस और यहाँ पर जो है ये एन ओ टू, ठीक है, और एन ओ टू, ठीक है। और फोर्थ जो है वो आपका जो है वो आपका क्या है सी एच माइनस और यहाँ एन ओ टू और ये सी एन, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर देखें जो आपकी जो ये ग्रुप्स लगे हुए हैं ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की जो पावर होती है वो आपकी किसकी सबसे ज़्यादा होती है, एन ओ टू ग्रुप की, ठीक है। देन आपकी सी एन ग्रुप की, ठीक है। तो एन ओ टू माइनस और सी एन माइनस ग्रुप, ठीक है। और देन आपकी जो है C double bond O O C two H five, ठीक है, इसकी ग्रुप की, ठीक है। सो यहाँ पर जो है जो आपका जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इन नेचर होगा वो कम जो है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर जो है इस ऑर्डर में होगी। तो NO2 जो है माइनस जो है ये ज़्यादा खींचेगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करेगा, तो इसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी जो है डिक्रीज होगी, ठीक है। सो न्यूक्लियोफिलिसिटी जो है वो आपकी जो है nucleophilicity is inversely proportional to electron withdrawing groups, ठीक है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो ये आपका जो है NO2 जो ग्रुप है ये आपका जो है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो ये ज़्यादा खींचेगा, इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करेगा, इलेक्ट्रॉन को जब विड्रॉ करेगा तो ये न्यूक्लियोफिलिसिटी है ये सबसे कम हो जाएगी, ठीक है। देन आपकी आएगी एक NO2 और ये CN, ठीक है, यहाँ भी आपका ध्यान रखना, ठीक है, इसकी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर जो ज़्यादा है इससे, तो दो CN से जो आपकी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर ऑफ एक NO2 और एक CN की ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपका जो है ये यहाँ पर इसकी भी न्यूक्लियोफिलिसिटी घट जाएगी, तो सबसे ज़्यादा न्यूक्लियोफिलिसिटी उसकी होगी जिसकी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर जो है सबसे कम होगी, ठीक है। तो इस वाले की जो है सबसे कम इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर है, तो न्यूक्लियोफिलिसिटी जो है वो आपका ऑर्डर जो आएगा वो क्या आएगा, वन, ठीक है। तो वन जो है सबसे ज़्यादा, देन आपका आ जाएगा टू, ठीक है, देन आपका आ जाएगा फोर, देन आ जाएगा आपका थ्री, ठीक है। ये आपका न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर आपका होना चाहिए, ठीक है। सो इसलिए ये जो आपका जो है ऑर्डर जो है वो किस ऑप्शन में, तो हमको यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड में जो है, मतलब ऑप्शन नंबर सी में जो है ये हमको देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।